Friends, today I will teach you class 7th first chapter and your chapter name is integers. First we will know about integers. Now you see here you have integers. तो इंटीजर किसे कहेंगे? इंटीजर जो होते हैं वो पॉजिटिव नंबर भी होते हैं, जीरो के इस साइड वाले पॉजिटिव नंबर होते हैं, ठीक है, और जीरो से इधर जो नंबर होते हैं वो नेगेटिव नंबर होते हैं। ओके, तो जीरो से इधर तो पॉजिटिव नंबर लिखे जाते हैं, one two three four five six जो भी आएँगे, और जीरो से इधर क्या लिखे जाएँगे? नेगेटिव नंबर, यानी कि माइनस वन, माइनस टू, फिर आएगा माइनस थ्री, फिर आएगा माइनस फोर, फिर आएगा माइनस फाइव, माइनस सिक्स, और ये बढ़ता ही चले जाएगा। तो जो इंटीजर्स होते हैं वो नेगेटिव नंबर्स भी होते हैं, पॉजिटिव नंबर भी होते हैं, और साथ ही साथ वो जीरो भी होते हैं। तो इतना आप समझ गए होंगे इंटीजर्स क्या होते हैं। नेगेटिव नंबर भी होते हैं, ये नेगेटिव नंबर भी होते हैं, पॉजिटिव नंबर भी होते हैं और जीरो भी होते हैं, तो उसी को इंटीजर्स कहते हैं, ठीक है। अब बात आती है होल नंबर। होल नंबर क्या होते हैं? जीरो से स्टार्ट होते हैं, जीरो से ऊपर के सारे नंबर क्या कहलाते हैं? होल नंबर कहलाते हैं, ठीक है। जीरो से ऊपर के जितनी भी संख्या आपको आती है वो सब क्या है? होल नंबर है। अब बात आती है नेचुरल नंबर किसे कहेंगे? तो नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होता है। सबसे छोटा नेचुरल नंबर क्या होता है? वन। ये वन से लेकर इन्फिनिटी तक नंबर्स हो सकते हैं, ठीक है। वन से लेकर आपको जितने तक नंबर आते हैं वो सब क्या है? नेचुरल नंबर है। होल नंबर क्या है? वो जीरो से स्टार्ट होता है। सबसे छोटा होल नंबर जीरो होता है, ठीक है। और इंटीजर्स किसे कहते हैं? इंटीजर्स नेगेटिव नंबर भी होते हैं, पॉजिटिव नंबर भी होते हैं और जीरो भी होते हैं। इंटीजर के अंदर ये सारे के सारे नंबर आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने उनके बारे में कुछ पॉइंट लिख दिए हैं, जिसमें जो मैंने आपको बताया है कि इंटीजर पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं और साथ में जीरो भी होते हैं। जीरो क्या होता है? ना ही पॉजिटिव होता है ना ही नेगेटिव होता है। तो लिख दिया मैंने zero is an integer which is neither positive and neither negative. ना ही वो पॉजिटिव होता है ना ही नेगेटिव होता है, जीरो होता है। और इंटीजर के अंदर नेगेटिव नंबर आते हैं और पॉजिटिव नंबर आते हैं। Now we will start exercise 1.1। Now your question number first is following number line show the temperature in degree Celsius. Degree Celsius इस टाइप से लिखा जाता है at different place on the particular day. तो यहाँ पर एक नंबर लाइन ड्रॉ की गई है, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर जीरो है, जीरो के इधर पॉजिटिव नंबर होंगे, जीरो के इधर नेगेटिव नंबर होंगे। तो ये नंबर लाइन जो क्या है वो किस चीज़ की है? इंटीजर्स की है, ठीक है। ये नंबर लाइन इंटीजर्स की है, तो आप बता सकते हैं जीरो से पहले क्या आएगा? माइनस वन, फिर क्या आएगा? माइनस टू, फिर क्या आएगा? माइनस थ्री, फिर आएगा माइनस फोर, इस टाइप से आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे फ़र्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है observe the number line and write the temperature of the place marked on it आपने टेम्परेचर बताना है कि लाहौल स्पीति के कितना है, श्रीनगर का कितना है, शिमले का टेम्परेचर कितना है, ऊटी का कितना है और बेंगलोर का कितना है टेम्परेचर। इस नंबर लाइन को ऑब्जर्व करके आपने आंसर देना है। तो हम इसका सॉल्यूशन निकालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक जगह क्या लिख दिया, प्लेस का नाम लिख दिया है, एक जगह मैं क्या लिखूँगा, टेम्परेचर। तो लाहौल स्पीति का टेम्परेचर देखिए कितना है, तो यहाँ पर कितना होगा, लाहौल स्पीति कहाँ पर है, यहाँ पे है। तो यहाँ पर टेम्परेचर कितना होगा, माइनस फाइव से पहले क्या आएगा, बाद में क्या आएगा माइनस सिक्स, तब आएगा माइनस सेवन, फिर आएगा माइनस एट। तो यहाँ पर कितना होगा माइनस एट, तो हम लिखेंगे माइनस एट डिग्री सेल्सियस। अब श्रीनगर का कितना होगा, जीरो से पहले की बात करें तो माइनस वन माइनस टू, यहाँ पर कितना होगा माइनस टू, जीरो से पहले यहाँ पर माइनस वन होगा, फिर आएगा माइनस टू। तो श्रीनगर का कितना टेम्परेचर है, माइनस टू डिग्री सेल्सियस। अब आती है बात शिमला की, तो शिमला कहाँ पर है, यहाँ पे है। तो शिमले का टेम्परेचर कितना है, फाइव, तो लिखेंगे फाइव डिग्री सेल्सियस। अब है ऊटी का, इसका कितना होगा ऊटी का, तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है फिफ्टीन से पहले, तो देखिए ये टेन है, ten eleven twelve thirteen fourteen, तो यहाँ पर कितना होगा फोर्टीन, तो इसका होगा फोर्टीन डिग्री सेल्सियस। अब है बेंगलोर का, तो बेंगलोर का यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पे है, तो ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी वन आता है, फिर ट्वेंटी टू, तो यहाँ पर कितना होगा ट्वेंटी टू, तो ये होगा twenty two degree Celsius. Clear students? और एक और बात मैं बता देता हूँ नंबर लाइन के बारे में, जीरो से इधर के लिए जितना बड़ा नंबर होगा वो उतना क्या होता जाता है, छोटा। ठीक है, यानी कि माइनस टेन क्या है, छोटा है, किससे, माइनस फाइव से। माइनस फाइव किससे छोटा है, जीरो से। जितना उधर के लिए नंबर जाता जाएगा उतना वो क्या होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। ठीक है, यानी कि मैं कहूँगा माइनस फिफ्टीन बड़ा है कि माइनस टेन बड़ा है, तो माइनस फिफ्टीन तो और उधर हो गया, टेन से बहुत बाद में आएगा, तो ये क्या होगा, छोटा। ठीक है, और ये क्या होगा, बड़ा। क्लियर हो गया, जितना उधर जाएगा माइनस में वो नंबर उतना क्या होता जाता है, छोटा। Now your second part is this, what is the temperature difference between the hottest and coldest place. इसका आपने क्या बताना है, डिफरेंस। डिफरेंस कैसे निकालते हैं, माइनस करके। कभी भी देखो डिफरेंस निकालो किसी के बीच में तो कैसे करके, माइनस करके निकलता है। अब एक एग्जांपल लेते हैं, सपोज आपके पास दस क्या है, पेंसिल है, और आपके दोस्त के पास चार ही चार पेंसिल है। मैंने कहा तुम दोनों के बाद, तुम दोनों के बीच में कितने का डिफरेंस है बताओ, तो तुम कहोगे छह का डिफरेंस है। ठीक है, इसको माइनस करोगे छह आएगा। इसका मतलब जिसके पास दस पेंसिल है उसके पास छह पेंसिल क्या है, ज्यादा है इस जिसके पास चार है। ठीक है, तो इस टाइप से हम निकालेंगे। तो यहाँ पर इसका सॉल्यूशन क्या होगा, ये आप लोग समझ गए होंगे कि सपोज़ आपके पास दस पेंसिल है और आपके पास आपके दोस्त के पास चार पेंसिल है। मैंने कहा तुम्हारे पास कितने पेंसिलों का डिफरेंस है? तो तुम कहोगे छह ही पेंसिल का डिफरेंस है, ठीक है? क्योंकि तुम्हारे पास तुम्हारे दोस्त से क्या है? छह पेंसिल ज़्यादा है तुम्हारे पास। तो कैसे पता चला? माइनस करके। तो वैसे ही डिफरेंस बोला हुआ है तो माइनस करके ही पता चलेगा। तो हॉटेस्ट और कोल्डेस्ट प्लेस को माइनस करके ही आपका आंसर आ जाएगा। तो कोल्डेस्ट प्लेस क्या होगी? जितना नेगेटिव में जाता जाता है वो नंबर, उतना क्या होता है? वो ठंडा होता है। ये आपको पता ही है। ज़ीरो से नीचे जाएगा टेम्परेचर तो क्या हो जाएगा वो? कोल्डेस्ट होते जाता है। इतना आपको पता ही होगा। तो सबसे छोट बड़ा नंबर क्या है? नेगेटिव में ये वाला है। ठीक है? तो ये सबसे कोल्डेस्ट है। ये प्लेस सबसे क्या कोई कोल्डेस्ट। और सबसे हॉटेस्ट प्लेस क्या होगी? जो ज़ीरो से बड़ा होगा, यानी कि ये सबसे हॉटेस्ट प्लेस है 22 डिग्री सेल्सियस। यानी कि अब टेम्परेचर क्या हो गया? बहुत ही हाई हो चुका है। तो इन दोनों का डिफरेंस कैसे पता चलेगा? इसका और इसका डिफरेंस निकालना है। हॉटेस्ट और कोल्डेस्ट का डिफरेंस निकालना है, जो सबसे हॉटेस्ट और सबसे कोल्डेस्ट होगा। तो डिफरेंस कैसे निकालोगे? इन दोनों को माइनस करके। तो लिखेंगे 22 डिग्री सेल्सियस में से कितना माइनस करोगे? माइनस एट डिग्री सेल्सियस। इसको इसको माइनस करोगे तो इस टाइप का होगा। अब देखिए ब्रैकेट ओपन करना होगा तो क्या आएगा? माइनस माइनस का क्या होता है? प्लस एट डिग्री सेल्सियस। ठीक है, यहाँ पर माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, ब्रैकेट हट जाएगा। अब इन दोनों के बीच में प्लस है तो इन दोनों क्या करना पड़ेगा? प्लस। तो आठ और बाईस को जोड़ेंगे तो कितना आता है? थर्टी। तो इन दोनों के बीच में कितने का डिफरेंस है? थर्टी डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस है। What is the difference, what is the temperature difference between hottest and coldest place among the above? तो कितने का है? थर्टी डिग्री सेल्सियस का क्या है डिफरेंस इन दोनों के बीच। Now your part C, what is the temperature difference between Lahaul Spiti and Srinagar. आपने बताना है कि लाहौल स्पीति और श्रीनगर के बीच का टेम्परेचर टेम्परेचर का डिफरेंस कितने का है। तो डिफरेंस कैसे निकालते हैं, मैंने आपको बताया है। लाहौल स्पीति और श्रीनगर के जो टेम्परेचर का होगा उसको क्या कर दो, माइनस। तो लाहौल स्पीति का टेम्परेचर इतना है और श्रीनगर का टेम्परेचर इतना है। इन दोनों क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, बड़े में से छोटा माइनस। बड़ा क्या होगा, ये वाला नंबर। क्यों? क्योंकि जीरो के जितना नज़दीक वो नंबर होगा नेगेटिव में वो उतना बड़ा होता जाता है। जीरो से जितना दूर वो नंबर होता जाएगा उतना छोटा। तो माइनस एट क्या होगा, छोटा होगा माइनस टू से, इसलिए माइनस टू में से माइनस एट को क्या कर देंगे, माइनस। ठीक है, माइनस टू में से क्या कर दिया, माइनस कर दिया किसको, माइनस एट को। क्लियर हो गया। अब देखिए ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस टू डिग्री सेल्सियस तो वैसे रहेगा, माइनस माइनस का तो प्लस हो जाएगा, एट डिग्री सेल्सियस हो जाएगा ये। अब फिर देखिए माइनस प्लस का माइनस होता है, एट में से टू को माइनस कर दीजिए तो सिक्स डिग्री सेल्सियस आएगा। फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर प्लस साइन आएगा कि माइनस आएगा, वो हम इन दोनों में से जो बड़ा होगा उसका साइन लगाते हैं। इन दोनों में बड़ा क्या है नंबर, एट, एट का ही क्या है प्लस, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा प्लस। तो प्लस लगाइए ना लगाइए बात एक ही है, हर नंबर के आगे प्लस ही होता है अगर उसके आगे नेगेटिव नहीं लगाए तो।
तो इसका डिफरेंस होगा six degree Celsius. Now your last is D, can you say temperature of Srinagar and Shimla take together, यानी कि इन दोनों के टेम्परेचर को अगर एक साथ मिलाते हैं, यानी कि प्लस कर देते हैं, तो is less than the temperature at Shimla, तो शिमला से कम निकलता है कि ज़्यादा निकलता है वो आपने पता लगाना है। तो हम श्रीनगर और शिमला का टेम्परेचर जोड़ेंगे, देखते हैं कि वो शिमला से छोटा निकलता है कि बड़ा। तो यहाँ पर होगा सॉल्यूशन, लिखेंगे temperature together of Srinagar and Shimla equals to, Srinagar और शिमला का टेम्परेचर जोड़ दीजिए। तो श्रीनगर का टेम्परेचर माइनस टू, शिमला का है फाइव, तो माइनस टू में कितना जोड़ना है, फाइव जोड़ना है। श्रीनगर और शिमला का टेम्परेचर जोड़ दिया हमने, ठीक है। तो माइनस प्लस का माइनस होता है, तो फाइव में से टू गया थ्री, दोनों में से जिसका जो बड़ा होगा उसका साइन यहाँ पर आता है, दोनों में फाइव बड़ा है, फाइव आगे प्लस है इसलिए भी प्लस, तो ये आएगा थ्री डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर आया श्रीनगर और शिमला का मिला के थ्री डिग्री सेल्सियस। तो देखते हैं शिमला से ये जो टेम्परेचर निकला है बड़ा है कि छोटा है। तो हमें पता है कि शिमला का जो टेम्परेचर है वो कितना है, फाइव डिग्री सेल्सियस है। तो थ्री डिग्री सेल्सियस क्या हो गया, फाइव से छोटा। तो हम लिखेंगे दस, अ, temperature of Shimla is greater than by Srinagar and Shimla. अब आगे लिखा हुआ है is it is it is also less the temperature at Srinagar. क्या ये जो आंसर आपका आया है वो श्रीनगर के टेम्परेचर से कम है? तो श्रीनगर का टेम्परेचर कितना था, माइनस टू डिग्री सेल्सियस, और ये है three degree Celsius. Three degree Celsius मतलब गर्मी और माइनस टू मतलब ठंडी, तो इसका मतलब नहीं है, ठीक है। इज ऑटो लेस देन, नहीं ये लेस देन है ही नहीं, तो ग्रेटर देन है। तो हम लिखेंगे this temperature is not less than the temperature, temperature at Srinagar. Clear हो गया आपका। Now your question number two is in a quiz, एक क्विज प्रतियोगिता हुई, positive marks given for correct answer. अगर सही उत्तर दिया तो पॉजिटिव मार्क्स मिले, यानी कि प्लस में नंबर मिले, प्लस टू हो सकता है, प्लस फोर हो सकता है, इस टाइप से मिले। And negative marks are given for incorrect answer, और नेगेटिव नंबर मिले गलत मार्क्स के लिए। नेगेटिव नंबर मतलब माइनस फोर हो सकता है, माइनस एट हो सकता है, कुछ भी ऐसे नंबर मिले हैं उनको, ठीक है। If Jack's score in five sensory round, जो फाइव राउंड हुए हैं तो उसमें उसने स्कोर किया एक पच्चीस का, दूसरा माइनस फाइव का, तीसरे बार उसने माइनस टेन का, चौथी बार पंद्रह का और पांचवी बार दस का। तो ये पाँच राउंड हुए जिसमें उसने इतने इतने स्कोर किए हैं। What was his total at the end, तो उसका टोटल कितना हुआ एंड में। तो टोटल कैसे निकालते हैं, प्लस करके ही निकालते हैं। तो इन सब नंबरों का आपने क्या करना है, प्लस। हम लिखेंगे Jack's total score equals to क्या होगा, इन सबको जोड़ दीजिए। पच्चीस में कितना जोड़ना है, माइनस फाइव प्लस फिर कितना जोड़ना है, माइनस टेन, फिर कितना जोड़ना है, पंद्रह, फिर कितना जोड़ना है, दस। तो पच्चीस माइनस पाँच, दस, पंद्रह और दस हमने इस प्रकार से जोड़ देना है। अब देखिए नेगेटिव नंबर है तो हम उस पर क्या लगाते हैं, ब्रैकेट, क्योंकि प्लस और माइनस साथ में नहीं लिखे जा सकते हैं, इसलिए नंबर पर ब्रैकेट लगाना जरूरी है। अब हम क्या करते हैं, ब्रैकेट ओपन करते हैं तो पच्चीस का तो पच्चीस ही रहेगा, यहाँ पर प्लस माइनस का माइनस हो जाएगा तो फाइव बाहर आ जाएगा, फिर प्लस माइनस का माइनस हो जाएगा तो टेन क्या आ गया ब्रैकेट से बाहर, ये पंद्रह और दस बज गए। अब मैं एक आपको सिंपल तरीका बताता हूँ प्लस करने का। तो सिंपल तरीका ये है कि जिन नंबरों के आगे प्लस लगा है, जैसे पच्चीस का आगे कुछ नहीं तो प्लस होता है, तो जिन नंबरों के आगे प्लस लगा है उनको पहले प्लस कर दीजिए, यानी कि इसको, इसको और इसको क्या कर दीजिए प्लस, क्योंकि इन नंबरों के आगे क्या लगा है प्लस साइन। तो इन तीनों को अगर आप जोड़ोगे तो आपका आएगा दो तीन चार एक पाँच, पचास हो जाएगा, ठीक है। और जो नेगेटिव नंबर है, अब आपके ये दो नंबर बच गए नेगेटिव, इन दोनों को भी जोड़ दीजिए और आगे से लगाइए नेगेटिव मार्क। तो इन दोनों नंबर को जोड़िए तो कितना आया पंद्रह। इतना आप समझ गए, ये ट्रिक है, इस ट्रिक से जल्दी आपका आंसर आ जाता है कि हमने नेगेटिव नंबर को भी जोड़ देना है और उसके आगे माइनस लगा देना है। तो हमने इन दोनों को जोड़ा, पंद्रह आ गया, उसके आगे नेगेटिव मार्क्स लगा दिया। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आएगा thirty five. Now your next question is third. At Srinagar temperature was minus five degree Celsius on Monday. Monday के दिन इतना डिग्री सेल्सियस था टेम्परेचर श्रीनगर का, and then it dropped by two degree Celsius. अब दो डिग्री सेल्सियस क्या हो गया, घट गया, किस दिन, ट्यूसडे के दिन, ठीक है। तो आगे लिखा है what was the temperature of Srinagar on Tuesday. तो ट्यूसडे के दिन टेम्परेचर कितना होगा, पहले पाँच था, उसका दो डिग्री सेल्सियस घट गया, तो बताओ ट्यूसडे के दिन कितना डिग्री सेल्सियस है। तो घट गया मतलब क्या होगा, माइनस करके ही पता चलेगा। तो इन दोनों क्या कर देंगे, माइनस लिखेंगे at Srinagar temperature on Monday, Monday के दिन टेम्परेचर है minus five degree Celsius and it drop on Tuesday. Tuesday के दिन कितना घट गया, two degree Celsius. Then temperature ऑन ट्यूसडे, ट्यूसडे के दिन कितना टेम्परेचर होगा? माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से माइनस टू डिग्री सेल्सियस क्या कर दो, घटा दो, तो यहाँ पर माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, पाँच और दो सात। साइन किसका आएगा, जो यहाँ पर इन दोनों में बड़ा होगा, बड़ा पाँच है उसका आगे नेगेटिव है, इसलिए यहाँ पर नेगेटिव साइन। तो टेम्परेचर कितना होगा ट्यूसडे के दिन, इतना डिग्री सेल्सियस है, कहाँ, श्रीनगर में। आगे लिखा हुआ है, यहाँ तक तो हमने सॉल्व कर दिया। आगे लिखा है ऑन वेडनेसडे। अब वेडनेसडे के दिन क्या हो गया, it rose by four degree Celsius, अब वो बढ़ चुका है। वेडनेसडे के दिन फिर टेम्परेचर क्या हो गया, बढ़ गया फोर डिग्री सेल्सियस। आगे लिखा है what was the temperature on this day, तो वेडनेसडे के दिन टेम्परेचर कितना होगा, लिखेंगे it rose four degree Celsius on Wednesday, so temperature on this day कितना होगा, माइनस सेवन डिग्री सेल्सियस था ट्यूसडे के दिन, वेडनेसडे के दिन चार डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, बढ़ गया मतलब प्लस कर देंगे। अब इन दोनों को प्लस करेंगे तो देखिए कैसे होता है, माइनस प्लस का माइनस, तो सेवन में से फोर गया, कितना आता है आपके पास, थ्री, थ्री डिग्री सेल्सियस। फिर यहाँ पर साइन किसका आएगा, जो इन दोनों में बड़ा होगा, इन दोनों में बड़ा कौन है, सात, उसका एक नेगेटिव नंबर है, नेगेटिव मार्क है, तो जो आंसर आएगा उस पर भी नेगेटिव मार्क होगा। तो माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस हो गया आपका वेडनेसडे, वेडनेसडे के दिन temperature. Now your question number four is this, a plane, a plane एक आपका है, is flying at the height of five thousand metre above the sea level. Sea level से इतने ऊपर क्या उड़ रहा है, एक प्लेन उड़ रहा है, कितने ऊपर उड़ रहा है, पाँच हजार मीटर ऊपर। तो ये आपका सपोज सी लेवल है, ये आपका सी है समुद्र, तो यहाँ पर सपोज जीरो है, समुद्र है यहाँ पे, तो यहाँ पर जीरो ले लो, तो समुद्र से ऊपर कितने ऊपर एक प्लेन उड़ रहा है, यहाँ पर सपोज एक प्लेन है, कितने ऊपर उड़ रहा है, फाइव थाउजेंड मीटर ऊपर ये प्लेन उड़ रहा है। आगे लिखा हुआ है एट ए पर्टिकुलर पॉइंट, यानी इसी पॉइंट को लेते हुए it is exactly above the submarine floating twelve hundred metre below the sea level, यानी कि बिलो मीन्स बारह सौ मीटर नीचे एक सबमरीन भी जा रहा है उसी पॉइंट के नीचे। तो इस पॉइंट के नीचे एक सबमरीन है, सपोज यहाँ पर सबमरीन है, तो सी लेवल यानी कि सी लेवल से कितना नीचे है सबमरीन, बारह सौ मीटर नीचे है, ठीक है। आगे लिखा हुआ है the sea level, what is the vertical distance, आपने वर्टिकल डिस्टेंस निकालनी है बिटवीन देम, इन दोनों के बीच में क्या निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना डिस्टेंस है। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस तो ये है और यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस तो ये है, तो टोटल डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक की इसको और इसको जोड़ देंगे, यानी कि इसको और इसको जोड़ देंगे। तो ये आप क्लियरली समझ गए होंगे। लिखेंगे Vertical distance between plane and submarine equals to जोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा five thousand plus twelve hundred equals to कितना आएगा? Sixty two hundred metre. Clear? I hope you understand. Thank you for watching.